नमस्कार, CRIME TAK देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ DIPAK SINGH। आज एक ऐसी वारदात के बारे में बात करेंगे जहां पर एक लौती बेटी ने, जिसका नाम हम नहीं ले सकते, उसने अपने ब्वॉयफ्रेंड के लिए अपनी मां की हत्या की साजिश रची ताकि उसे अपनी मोहब्बत में सौ में से सौ अंक मिल सकें। मां का नाम अंजलि है, पिता का नाम उदित है। बाकायदा वो जूता कारोबारी हैं, यानी जो जूते से जितनी भी रिलेटेड सामान है वो आगरा में उनकी अच्छी खासी पैठ है। होता यूँ है कि जो ब्वॉयफ्रेंड है प्रखर, खुद बारहवीं पास है, उसे एक प्यार हो जाता है एक नाबालिग लड़की से, यानी उदित की बेटी से। अक्सर इनके बीच में प्यार मोहब्बत होती, चैटिंग हुआ करती, एक साथ ये कहीं आगरा में कहीं कई जगह घूमने भी जाया करते। लेकिन इन सब चीज़ों से इतर माँ को इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। एक दिन माँ अपनी नाबालिग बेटी की फ़ोन उठाकर देखती है कि पता लगा है कि बेटी आजकल कर क्या रही है। माँ कुछ चैट्स देखती है, आपत्तिजनक चैट्स थे वो, फ़ोटोज़ देखती है जिस पर बेटी से पूछती है कि बेटी ये बताओ ये लड़का कौन है। बेटी सब कुछ बताती है कि माँ ये मेरा ब्वॉयफ्रेंड है, मैं इसे प्यार करती हूँ, उसका नाम प्रखर है। माँ पूछती है इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, तो पता लगता है कि वो बारहवीं पास है। माँ कहती है कि तुम्हें ये सब चीज़ें करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम पढ़ाई लिखाई करो, ये उम्र पढ़ाई लिखाई की है, ना कि किसी लड़की के साथ घूमने की, और ख़ास तौर पर अभी रिलेशन में आने का कोई मतलब ही नहीं है, तुम अभी पढ़ाई लिखाई करो। ये सब चीज़ें अंजलि ने अपनी बेटी को कही, लेकिन अंजलि ने फ़ोन लगाकर प्रखर यानी अपनी बेटी के ब्वॉयफ्रेंड को कहा कि देखो तुम मेरी बेटी से दूर रहो, नहीं तो मैं तुम पर पॉक्सो एक्ट लगा दूंगी और तुम आजीवन कारावास यानी जेल में ही रहोगे। पहले तो प्रखर आनाकानी करने लगा कि नहीं नहीं आंटी ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन वो अंदर ही अंदर डर चुका था। अब कई दिनों के बाद जब नाबालिग बेटी और जो प्रखर ब्वॉयफ्रेंड था एक दूसरे से मिलते हैं तो लड़का कहता है देखो मुझे डर है कि तुम्हारी माँ मुझे फंसा देगी, मैं तुम्हारे कारण जेल में जा सकता हूँ। फिर प्यार भरे जो इनकी बातें थी उनमें ही एक प्लान बना। प्लान ये बना कि माँ को ही रास्ते से हटा दो, अगर माँ नहीं रहेगी तो हमारे बीच में प्यार का कोई कांटा ही नहीं रहेगा। अब इन सब चीज़ों में घर की इकलौती बेटी अपनी माँ की हत्या की पूरी प्लानिंग अपने ब्वॉयफ्रेंड के साथ मिलकर करने लगी। लड़का गांव जाता है, गांव से एक दोस्त को लेकर आता है, नाम है उसका शीलू। दोनों मिलकर प्लान बनाते हैं कि अपनी GIRLFRIEND की मां की हत्या कैसे की जाए। प्रखर थोड़ा सा इंटेलिजेंट था, बारहवीं पास था ही, लेकिन उसने दृश्यम देखा, कई बार दृश्यम देखने की कोशिश, दृश्यम वन दृश्यम टू दोनों देखी, Web Series देखा। वो समझना चाहता था कि क्रिमिनल साइकोलॉजी और ख़ास तौर पर जो पुलिस किस तरीके से कार्रवाई करती है अगर कोई इन्वेस्टिगेट करना होता है। उसके दिमाग में जो उसे देख के उसने सीखा, उसने यही चीज़ सीखी कि पुलिस जब भी कोई वारदात हो जाती है तो इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए फ़ोन को एक सबसे बड़ा ज़रिया मानती है। किस वक्त कैसे कॉल किया गया, क्या लोकेशन रही होगी, व्हाट्सअप चैट भी पुलिस खंगालती है। तो उसने ये चीज़ समझ ली कि देखो अगर मैं अपना फ़ोन यूज़ करूँगा तो किसी भी तरीके से पुलिस उस तक पहुँच ही जाएगी।
उसने सीधे तौर पर शीलू जो उसका दोस्त था गाँव का, उसका फ़ोन लिया, उसे कहा कि देखो कुछ दिनों के लिए मैं तुम्हारा फ़ोन यूज़ करूँगा। उसने अपने दोस्त के फ़ोन पे अपना व्हाट्सएप चैट लॉगिन करवाया, उसी फ़ोन से अपनी GIRLFRIEND को कॉल किया करता, अक्सर बातें हुआ करती। मकसद ये था कि पुलिस उस तक ना पहुँचे। अब जब ये सारी बातें हो गई, फ़ोन का इंतज़ाम हो गया, दोस्त का इंतज़ाम हो गया कि कैसे हत्या करवानी है, दृश्यम कई Web Series देखने लगा, तो उसके दिमाग अब समझ में आ चुका था कि प्लानिंग करनी कैसी है। इसके बाद 20 दिन पहले वो लड़की की माँ की हत्या करने ही वाले थे, लेकिन उस वक्त माँ को, माँ की एक्सीडेंट हो जाती है और पैरों पर चोट आ जाती है, जिस वजह से उन्होंने इस प्लान को टाल दिया। लेकिन फिर पाँच जून की तारीख आती है। पाँच जून को भी वो लोग फिर से कोशिश करते हैं, फिर से थक हार जाते हैं। ऐसा करते करते लड़की को मैसेज भेजते हैं कि देखो एक काम करो, तुम, मैं अपने दोस्त की गाड़ी भेज रहा हूँ, तुम उस गाड़ी में बैठो और चुपचाप मेरी बताई गई जगह पर वहाँ पे आ जाना। प्रखर अपने दोस्त को भेजता है शीलू को, वहाँ उसकी गाड़ी पे वो बैठती है उसकी GIRLFRIEND, और बताई गई जगह पर आ जाती है। अब देखिए प्रखर किस तरीके से अब प्लान को अंजाम देता है, क्योंकि Web Series देख चुका था, क्रिमिनल साइकोलॉजी समझ चुका था, पुलिस किस तरीके से काम करती है ये भी समझ चुका था। पिछले कई दिनों से उसका फ़ोन स्विच ऑफ है या कहीं किसी भी तरीके से वो कांटेक्ट करने की कोशिश नहीं कर रहा है अपनी नाबालिग GIRLFRIEND को, बल्कि अपने दोस्त के ज़रिए कर रहा है। अब होता यूँ है, ध्यान दीजिएगा, वो एक जंगल में अपनी GIRLFRIEND को बुलाता है, GIRLFRIEND के फ़ोन से अपनी माँ को मैसेज करवाता है कि मैं और मेरा boyfriend भाग चुके हैं, ये रही मेरी लोकेशन। व्हाट्सएप के ज़रिए अपनी माँ को लोकेशन भेजता है, खुद प्रखर अपनी GIRLFRIEND के फ़ोन से। माँ को पहले तो डर लगता है कि अरे बेटी कहाँ चली गई, अचानक से भागने का क्या तुक था। माँ और जो पति उदित है वो दोनों मिलकर बताई गई लोकेशन पर पहुँचते हैं। सुनसान इलाका था, जंगल वाला इलाका था। अब जैसी प्रखर और जो शीलू है, जो दोस्त था, वो देखती है कि अरे हमें तो माँ को मारना था, यहाँ तो पति भी आ चुका है, पति को कैसे अलग हटाया जाए। अब देखिए प्रखर किस तरीके से क्राइम वाला दिमाग काम करता है। प्रखर अपनी GIRLFRIEND को कहता है कि देखो तुम अपने पिता को कहो कि फलाने फलानी जगह पर वो पहुंच जाए और अकेले आए, माँ को लेकर ना आए, मैं आपको उधर ही मिल जाऊंगी। अब जो उदित था उसको लगा कि देखो बेटी तो भाग रही है, बेटी को रोकने के लिए एक काम और किया जा सकता है कि माँ का तो एक्सीडेंट पहले ही हो चुका था, मैं भी अपने एक्सीडेंट के बारे में अपनी बेटी को बता देता हूँ। वो ऐसा करता भी है, लेकिन बेटी को कुछ फ़र्क पड़ा नहीं। उसने कहा पापा आप इस फलाने फलाने रोड पे आ जाइए, मैं आपको उधर मिल जाऊंगी। अंजलि यानी पत्नी को छोड़कर उदित रोड पर जाता है, देखता है वहाँ पर कोई नहीं है। प्रखर फिर से अपनी GIRLFRIEND को कहता है कि आप सुनो, एक काम करो, अपने घर पर जाओ और अपनी दादी से अपने पापा की बात करवाओ कि तुम घर पहुंच चुकी हो और तुम घर पर ही हो। लड़की कुछ ऐसा ही करती है। लड़की घर पर जाती है, अपनी दादी के ज़रिए अपने पापा को कॉल करके बताती है कि पापा मैं घर आ चुकी हूँ, आप वापस आ जाइए, मम्मी भी इधर ही हैं। उदित घर पहुँचता है, देखता है अंजलि नहीं है वहाँ पर, ना ही नाबालिग बेटी है।
यहाँ उदित ये सब चीज़ें कर रहा था, लड़की को अपनी बेटी को ढूंढ रहा था, पहले रोड पर गया, फिर हाईवे पे गया, फिर वहाँ पे अपने घर पर आया, कहीं कुछ नहीं मिला। इधर जो प्रखर और जो उसका दोस्त शीलू था, दोनों मिलकर अंजलि को मौत के घाट उतार देते हैं। कई बार चाकू से वार करते हैं और उसे वहीं पर नाले किनारे फेंकने की कोशिश कर रहे होते हैं। अब नाले किनारे फेंकने की कोशिश में वो नाकाम रहते हैं, फिर उन्हें डर लगता है कि पुलिस उन तक पहुंच जाएगी। तो प्रखर अपने दोस्त शीलू को और जो नाबालिग GIRLFRIEND है, इसी जो आप ये ब्लू रंग की बाइक देख रहे हैं, नीले रंग की बाइक देख रहे हैं, इसी बाइक के ज़रिए आगरा से शिमला भेज देता है ताकि पुलिस उन तक ना पहुंच पाए। अब जो प्रखर था वो पीछे से शिमला भी पहुंचने की कोशिश करता है। अब जैसे जैसे मामला तूल पकड़ता गया, उदित वापस उस जगह पे आके देखता है कि अंजलि थी वो तो वहीं जंगल में के नाले के किनारे पड़ी हुई है। पता लगा है, पुलिस को बताया जाता है, पुलिस पूछताछ करती है, पुलिस खंगालती है, तो उनको पहले समझ में नहीं आता कि हुआ तो हुआ क्या, या तो लड़की ही मिली है या तो किसी ने या लूटपाट के चक्कर में हत्या करने की कोशिश की है, हुआ तो हुआ क्या। कई सारे व्हाट्सएप चैट खंगाले गए, कॉल रिकॉर्डिंग खंगाली गई, तब जाकर पता लगा कि प्रखर नाम का एक लड़का है जो नाबालिग लड़की के लगातार संपर्क में था, उसके साथ रिलेशन में था। पुलिस ने फिलहाल इनको शिमला जाकर इनके दोस्त की जो शीलू के जो फ़ोन से लगातार अपनी नाबालिग लड़की को जो कॉल जा रहे थे, मैसेज जा रहे थे, उसके आधार पर शिमला जाकर दोनों ही लड़कों को पकड़ लिया है। फिलहाल लड़की फरार है। अब देखिए, जो क्रिमिनल होते हैं कितने भी शातिर क्यों ना हो, जिस तरीके से प्रखर ने दृश्यम देखा, Web Series देखकर सोचा कि पुलिस उस तक कभी भी पहुंच नहीं सकती, लेकिन अपराधी कितना भी शातिर हो, पुलिस उससे चार कदम आगे ही रहती है। तो आप कुछ भी करें या कोई भी क्राइम करने के बारे में सोचें तो सौ बार सोच लें, क्योंकि आप कानून की नज़रों से या कानून के हाथों से कभी बच नहीं सकते।